तो hello everyone, welcome to Abhimanyu. आज मेरा पढ़ाने पढ़ाने तो सच में नहीं, बहुत पढ़ा लिया, बट आज का जो टॉपिक है ना, बड़ा सनसनीखेज सा टॉपिक है कि आप लोग उसको ना बड़ा हल्के में लेते हैं। जो 2023 में आप सबने मिलकर हड़कंप मचाया ना, जिन्होंने एग्जाम दिया था, बहुत टफ एग्जाम आया, ये था वो था, कोर्ट कचहरियों तक बात पहुंच गई कि जी ये तो आईआईटी का क्वेश्चन था, ये तो इससे पूछा गया, इससे पूछा गया, ये तो इस साल में पूछा गया। था ऐसा मेरी अगर सीरियसली बात मानोगे कुछ नहीं था ऐसा। आज का जो टॉपिक है ना, अगर वो किसी बच्चे ने ठीक से किया होता, या जिस मुद्दे पे मैं आज चर्चा करने वाला हूँ उसको अगर किसी बच्चे ने सीरियसली लिया तो 2023 में, तो उसने धोखा नहीं खाना। आप सबने एक तरह से धोखा ही खाया और अपने आप के साथ धोखा करके। आप दो बच्चे थे वो लॉयल नहीं थे अपने साथ, मैं तो साफ बोल रहा हूँ मुँह पे आप लोगों के। रीजन क्या है अभी आपको पता चलेगा मैं क्यों ये बात कर रहा हूँ। <coughs> मेरी अगर प्रीवियस ईयर की मैं एनालिसिस जो 2015 से मैंने कराई हुई है ना, 15, 16, 17, 18, 19 और 20, ये पेपर मैं कर चुका हूँ डिस्कस, जाके देखो जरा। <coughs> 21 बाईस तेईस के तो छोड़िए बात, 21 22 के छोड़ो, मैं 20 तक ही, उसी में से कितने सारे क्वेश्चन है जिनका कॉन्सेप्ट आपको मिलेगा 2023 के एग्जाम में डायरेक्टली, कोई ज्यादा वो नहीं है, मिलेगा आपको, आपको लगेगा हाँ यार ये क्वेश्चन देखा हुआ, कहाँ देखा था 2023 में। तो ये चीज आप लोगों को अब तो समझ आ जानी चाहिए क्या, Why previous year paper analysis is so important. आप जो क्वेश्चन या जब आप CSAT की तैयारी कर रहे हैं तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की एनालिसिस क्यों इतनी जरूरी है, वाई? आप लोगों को अभी तक नहीं समझ आया। आप लोग एक आईएएस ऑफिसर बनने की तैयारी में हैं और इतनी छोटी सी दुविधा को नहीं समझ पा रहे आप अपनी। आप सिर्फ उसी चीज में लगे हुए हो अभी भी कि पेपर मुश्किल था, पेपर मुश्किल था। मेरे से बच्चे पूछते हैं सर कैट के पेपर करें सॉल्व, यार मतलब क्यों भाई क्यों? ये कैट कहाँ से बीच में आ गए, मुझे तो ये नहीं पता चली। एक छोटा सा पेपर आपका अच्छे से पढ़ना, उसे क्लियर करना, that's it, इतनी सी बात है। ये कैट एमबीए की बातें कहाँ से बीच में आ गई भाई? कैट लेवल कहाँ से कैट लेवल है? अभी पेपर उठा के देखिए कितना मुश्किल होता है, ये तो कुछ भी नहीं है। बट मुश्किल यहाँ पे क्या है, मुश्किल यहाँ पे है कॉन्सेप्ट पकड़ना। Because आप लोग क्या करते हैं, आप लोग अभी भी वो गलती कर रहे हैं, मैक्सिमम बच्चे लगे हुए उसी गलती में कि पेपर है 2 महीने पहले ज्वाइन कर लेंगे, कोई क्रैश कोर्स कर लेंगे छोटा मोटा, और भैया हमारा काम हो जाएगा। नहीं होने वाला। आपको थोरो स्टडी करना पड़ेगी, आपको सारा पढ़ना पड़ेगा। जरूरी नहीं कि नंबर सिस्टम अगर पिछली बार 20-22 क्वेश्चन लेके आया तो इस बार भी आएगा, क्या जरूरी है? एलसीएम एचसीएफ के ज्यादा क्वेश्चन डाल दे फिर कहाँ कहेंगे फंस गए।
जो बच्चे सोच के चल रहे हैं ना कि हाँ नंबर सिस्टम कर लेंगे, एक दो टॉपिक और कर लिया, हमें तो क्वालिफाई करना है। भैया क्वालिफिकेशन के जैसे मत भागो, भी बता रहा हूँ मैं, उससे आगे का सोचो कि अगर आप उसी एक रेस में भागोगे ना तो डेफिनेटली कोई किसी ना किसी की तो हार है। तो मैं नहीं चाहूंगा उस रेस में आप लोग भागो और किसी भी एक बच्चे की हार हो, उससे आगे बढ़ो। अब मैं कुछ आपको मेजर पॉइंट्स बताने लगा हूँ क्यों प्रीवियस ईयर पेपर एनालिसिस इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे आने वाले CSAT 2024 के एग्जाम के लिए। क्यों हमें प्रीवियस ईयर पेपर करने चाहिए, हमें पता चलना चाहिए। क्या पता चलना चाहिए? कुछ मेजर पॉइंट्स है मेरे पास पाँच से छः, उनको हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बिकॉज यहाँ पे कुछ खास है और यहाँ पे कुछ आपको पी स्क्वायर मॉडल का तो पता होगा ना, know about P square model? नहीं पता अभी? मतलब abhipedia, मतलब आप abhimanu IAS पे हैं और सन्नी सर के पी स्क्वायर मॉडल का नहीं पता आपको? अरे यार ये तो गलत बात है। बताऊंगा बट एंड में कि व्हाट इज। <coughs> चलिए जी, to know about the trend. अब <coughs> देखो 2023 में हल्ला क्यों मचा? क्योंकि एकदम से थोड़ा सा हल्का सा माइनर सा चेंज ऑफ ट्रेंड हो गया। क्वेश्चन देखो 2019 अगर 20 की बात करूँ ना, 2020 की अगर पेपर एनालिसिस की बात करूँ, मेरे को छह सेशन लग गए है ना, 25 30 35 मिनट का एक सेशन, 25 से 35 मिनट की लेंथ रहती है सेशन की, क्लियर। उसके अंदर हम पाँच से छः क्वेश्चन करते हैं, तो अप्रॉक्सीमेटली 35 से 40 क्वेश्चन आपके 2020 में। तो अगर मैं 2019 की बात करूँ ना, 2019 ऑनवर्ड्स 35 टू 40 क्वेश्चन आने शुरू हो चुके थे, ठीक है। ये कैसे पता चलेगा मुझे, कैसे पता चलेगा कि ट्रेंड कब से चेंज हुआ? ये सिर्फ आपकी प्रीवियस ईयर एनालिसिस बताएगी। मुझे नहीं पता, सुनी सुनाई बातों पे बिल्कुल भरोसा मत किया करो कि उस टीचर ने कह दिया, फलाने टीचर ने कह दिया, ढिड़के ने कह दिया, कुछ नहीं रखा इनमें। खुद जब तक पेन कॉपी नहीं उठाओगे, खुद चलना सफर शुरू नहीं करोगे, सफर नहीं तय होने वाला। तो पढ़ना तो खुद ही पड़ेगा, पढ़ना तो बेटा आपको खुद ही पड़ेगा, कोई और नहीं आके पढ़ना वाला। मैं तो आपकी जगह पेपर दूंगा नहीं, एक ही जगह दे सकता हूँ, लाखों अभ्यर्थी हैं भाई का पेपर देना है। बट मैं इतना कर सकता हूँ कि आपको अच्छे से गाइड कर सकता हूँ कि प्रीवियस ईयर कर लो, आपको काफ़ी कुछ समझ आता है। के बाद की जो जर्नी है वो मेरे साथ करो, मैं आपको बताऊंगा। तो जब आपको ये पता करना हो ट्रेंड चेंज कब हुआ, कैसे हुआ, किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं, what is the latest pattern of question या लेटेस्ट ट्रेंड ऑफ क्वेश्चन, तो वो कहाँ से पता चलता है? वो सिर्फ और सिर्फ मुझे पता चलेगा मेरे प्रीवियस ईयर पेपर की एनालिसिस। ये बात याद रखिए, कोई भी एग्जाम हो, नॉट इवन CSAT, आप कोई भी एग्जाम उठा के देखोगे ना, सबसे पहले टीचर क्या कहता है, सिलेबस कंप्लीट करो, देन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप करो प्रैक्टिस। क्यों बोला जाता है, क्यों बोला जाता है कि अगर आपके पास टाइम कम है तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लो, पाँच सात साल के पेपर कर लो, हो जाएगा। क्यों? रीजन यही है इसका।
You must know each and every point of that paper. आपको थोड़ा सा अंदाजा लगे कि हाँ यार इस लेवल के क्वेश्चन ही पूछ रहा है, तो what level we have to maintain. Done. What is the next point? Next point is level of questions. <coughs> देखो 2019-20 से 2019 से ना मुझे पता चल गया था कि अब एप्टीट्यूड के ज़्यादा क्वेश्चन तो गलती क्या की ऐसे तेईस में कि बड़े सारे बच्चों को सफ़र करना पड़ा, बट वो हमने लेवल ऑफ क्वेश्चन को नहीं समझा। हमने सिर्फ इस बात पर ध्यान दिया कि मेरा नंबर सिस्टम ज़्यादा आ रहा है, सिर्फ इस चीज़ को ध्यान दिया, ठीक है। आधों ने तो शायद एनालिसिस की भी नहीं होगी, मैक्सिमम ने किस चीज़ की तरफ ध्यान दिया कि भैया नंबर सिस्टम से बड़े सारे क्वेश्चन, बट अगर सुनी सुनाई बात थी, चलो नंबर सिस्टम से आ रहा था, मैं मान गया आपकी बात, बट नंबर सिस्टम से किस तरह के क्वेश्चन आ रहे थे, what was the level of the question, कैसे पता चलेगा मुझे? वो तो किसी ने नहीं बताया ना, सिर्फ एक ही चीज बताई गई है कि high number system, number system, number system, but किसी ने ये रोड़ा नहीं मचाया कि नंबर सिस्टम से किस लेवल के क्वेश्चन आने हैं, क्या लेवल हमें मेंटेन कर रहा है नंबर सिस्टम के लिए कि मेरे इजीली क्वेश्चन पेपर में हो जाएं। ये कौन बताएगा भाई? ये कोई नहीं बताएगा, ये खुद करना पड़ता है, ये चीजें आपकी। तो जब आप प्रीवियस ईयर पेपर की एनालिसिस करेंगे तो आपको उन क्वेश्चंस का लेवल पता चलेगा जो पेपर में आ रहे हैं। तो अगर आपसे वो सॉल्व हो रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, वेल एंड गुड है, फिर आपकी तैयारी ऑन ट्रैक है। अगर वो नहीं हो रहे तो कमी पता चलेगी, तो हमें अपनी कमी पता चलेगी कि हम कहाँ पे लैग कर रहे हैं या कहाँ पे लेवल को उठाने की ज़रूरत है। दो मेजर पॉइंट्स अब तक डिस्कस किए हैं मैंने, तो ध्यान रखिए। नेक्स्ट मेजर पॉइंट क्या है मेरे, सेक्शनल परसेंटेज ऑफ क्वेश्चन। अब ये थोड़ा सा सुनने में अटपटा है, सेक्शनल परसेंटेज ऑफ क्वेश्चन मतलब मेरे पास तीन सेक्शन होते हैं, पहला को क्वांट, उसके बाद रीजनिंग, then we have English. और इंग्लिश में मेनली अभी तक हमारे पास सिर्फ कॉम्प्रिहेंशन आता है। तो मुझे कैसे पता चलेगा सबको मिला के 80 क्वेश्चन आ रहे हैं, सबके मिला के मेरे पास 80 क्वेश्चन आ रहे हैं। ये तो चलो मुझे पता है, नहीं पता तो पता चल जाएगा कि total we have 80 question of the complete exam and two and half marks for each, one third subtraction for each question और ईच रॉन्ग क्वेश्चन। मुझे देखो, अगर मैं बेसिकली देखूं, मैं बेसिकली देखूं तो मेरे पास अगर तीन सेक्शन है 80 क्वेश्चन, एक सेक्शन से कितने क्वेश्चन आने चाहिए?
छब्बीस से सत्ताईस ना, अगर इसका मतलब छब्बीस सत्ताईस इसके, छब्बीस सत्ताईस इसके, छब्बीस सत्ताईस इसके, एटी एटी वन क्वेश्चन, ठीक है। बट जब प्रीवियस ईयर की एनालिसिस अब देखते हैं तो क्या होएगा, पैंतीस से चालीस क्वेश्चन तो सिर्फ क्वांट एप्टीट्यूड के आ रहे हैं आपके, ठीक है। आपके पास, आपके पास अराउंड पंद्रह से अठारह क्वेश्चन आ रहे हैं इसके, ठीक है, बीस से बाईस क्वेश्चन, बाईस अट्ठारह चालीस और ये कैसे पता चलेगा मुझे, ये कैसे पता चलेगा, ये मुझे पता चलेगा सेक्शनल परसेंटेज ऑफ क्वेश्चन कैसे पता चलेगा मुझे, ये सिर्फ और सिर्फ प्रीवियस ईयर की एनालिसिस बताएगी कि भाई कौन सा मेरा मिस्टर मेजर पोर्शन बना हुआ है। <coughs> सपोज करो आपने पूरी जान रीजनिंग में लगा दी, रीजनिंग से आप अठारह क्वेश्चन रहे हैं, पंद्रह से अठारह क्वेश्चन वेरी कर रहे हैं, मैं मानता हूँ अठारह क्वेश्चन भी आ गए, आपने आपको लगा मैं भी ज़्यादा क्वेश्चन आ सकते हैं, बट आए सिर्फ अठारह, तो आपका मेजर पोर्शन कौन सा है, क्वांट रह गया। तो जब कभी आपको इस तरह से कुछ भी डाउट हो तो सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को उठाना है और उन्हें देखना है। आपको तो कुछ करने की जरूरत भी नहीं, मैं कर रहा हूँ, इसीलिए मैं करने लग रहा, मैं कर रहा हूँ, बट आप लोग मिसिंग है, आप लोग जो काम आपका वही मुझे करना पड़ रहा है। तो आपका काम होना चाहिए कि कमेंट सेक्शन में लिखो सर ये क्वेश्चन आए थे, इसका बताओ मुझे कैसे आंसर आएगा। जिन बच्चों ने पूछना होता है वो व्हाट्सएप नंबर आता है उस पर व्हाट्सएप कर देते। अरे भाई लोग, अगर आपको कोई डाउट है तब भी आप उस नंबर पे भेज सकते हो, <coughs> कोई दिक्कत आ रही है, कोई परेशानी आ रही है, आप उस नंबर पे बात कर सकते हो। खाली वो जो नंबर है nine five one triple seven one six five one, वो नंबर किस लिए है? वो नंबर सिर्फ इसलिए नहीं कि आप आओ और एडमिशन लो, भाई कोई प्रॉब्लम है वो जब भी कॉल कर सकते हो। आपको कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है, कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है, जब भी आप उस पर व्हाट्सएप कर सकते हो। खुली छूट, इतनी भी छूट दे रहा हूँ आपको मैं, इससे ज़्यादा क्या कर सकता हूँ मैं, बताइए मुझे। मैं आपको प्रॉब्लम ही बता सकता हूँ, मैं आपको आंसर ही बता सकता हूँ क्वेश्चन का। अब ये तो है नहीं व्हाट्सएप चैट में सारा का सारा आपको कोर्स करवा दूंगा, ये चीज़ तो पॉसिबल नहीं है, आपको ही पता है। एक दो तीन क्वेश्चंस का आपको सोल्यूशन दे सकता हूँ, इससे ज़्यादा मैं क्या कर सकता हूँ भाई। छोटी सी जानूँ, हज़ारों लाख बच्चे जुड़े हुए हैं, समझ रहे हो मेरी बात? तो समझिए इन चीज़ों छोटी छोटी। तो वो नंबर है, प्लीज़ नोट कीजिए, अभी दोबारा ही बताऊंगा उस नंबर पर। तो सेक्शनल परसेंटेज ऑफ क्वेश्चंस कहाँ से पता चलेगा मुझे? पता चलेगा analysis. Next is to mark important section, इसको मैं ऑलरेडी पिछले अभी स्लाइड में डिस्कस कर चुका हूँ। क्वांट रीजनिंग इंग्लिश, मुझे कैसे पता चलेगा भैया क्वांटिटी एप्टीट्यूड में ज़्यादा टाइम लगाने की जरूरत पता चलेगा, बिकॉज पैंतीस से चालीस क्वेश्चन आ रहे हैं, कैसे पता चलेगा? इस ईयर की मेरी एनालिसिस बता देगी मुझे कि क्या चीज़ करनी चाहिए और क्या चीज़, what to do what not to do. Next is level of preparation, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे।
तो पर सबसे पहले मतलब समझिए what is meaning of level of preparation. Suppose करो टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन उठाते हैं, है ना, कि टाइम ऑफ ए मेरे पास दस दिन है, टाइम ऑफ बी मेरे पास ट्वेंटी डेज है, ठीक है, तो ट्वेंटी आ गया, सर आ गया time of A plus B कितना निकलेगा मेरे पास, थ्री बाय थ्री, है ना। इस तरह का क्वेश्चन 2015-13 से पहले आता था, मतलब 2015 से पहले टाइम ऑफ ए दिया, टाइम ऑफ बी दिया, मुझे बता time of A plus B क्या निकलेगा। इस तरह का क्वेश्चन 2015, 14, 13 से पहले आता था, बट अब इस तरह का क्वेश्चन, तो अगर मैंने सिर्फ बेसिक्स क्वेश्चंस किए हैं तो मेरी प्रिपरेशन अधूरी है। सपोज करो आपने टाइम एंड वर्क कर लिया, उसके बाद टाइम एंड वर्क के कुछ क्वेश्चनों को खोजना शुरू कीजिए। खोजने से मतलब क्या, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में देखो, प्रीवियस ईयर पेपर्स में देखो कि किस लेवल के क्वेश्चन। अगर तो इस लेवल आपका जो आपने पढ़ा वो ठीक है, नहीं पढ़ा कुछ नया दिख रहा है तो इसका मतलब आपको अपनी प्रिपरेशन का लेवल और बढ़ाना चाहिए। That is the meaning level of preparation. और ये सिर्फ और सिर्फ आपको कहाँ से पता चलेगा मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, कैसे पता चलेगा दोस्तों? आपको पता चलेगा सिर्फ और सिर्फ प्रीवियस ईयर पेपर की एनालिसिस, और कोई दुनिया की ताकत नहीं है, कोई सपने में नहीं आने वाला भगवान। मैं अभी भी कह रहा हूं, मंजिल आपकी, रास्ता आपका, चलना भी आपको पड़ेगा। हम जस्ट टीचर क्या कर सकते हैं, आपको सिर्फ रास्ता दिखा सकते हैं, बेटा इस पे चलना पड़ेगा, सौ दिक्कतें आएंगी, पीछे नहीं हटना। तो सबसे पहली मेजर दिक्कत आपकी सी सेट ही है आपके लिए। कि 2023 का पेपर कोई आसान नहीं था, 2024 में भी ऐसा उड़ता हुआ पेपर डाल दिया, फिर क्या करोगे भाई आप? डरो, मैं तो कह रहा हूं डरना जरूरी है, डर डरोगे तभी करोगे। अगर ऐसे कर लिया ना यार हो जाएगा, किया था उसने भी किया था, भाई उसने किया था, आप जब करोगे जब की बात है मेरे बच्चों। तो थोड़ा सा पॉजिटिव रहिए, मैं कहता हूँ समटाइम डरना भी जरूरी है। सोच के देखो, पूरे साल की तैयारी की है, पैंसठ नंबर आए हैं, एक एक दो नंबर से, फिर क्या करोगे भाई? फिर दोबारा तैयारी शुरू करोगे। आप एक आईएएस ऑफिसर बन सकते हो, सिर्फ दो नंबर ने रोक देना आपको, एक नंबर है पॉइंट फाइव ने, पॉइंट टू फाइव ने रोक देना है आपकी इस जर्नी को। और ना उस टाइम एक लाइफ ठहर जाती है जब आपके साथ वाले बगल वाले सीट पे बैठा बच्चा आईएएस बनता है, उसको देखते हो आप लोग, पोस्टिंग होते हो, जब वो घर आ रहा है, आपसे मिल रहा है, आपको कॉल कर रहा है, समझ आ गई बात? फिर उसका नंबर डेली बात करते होंगे आप, बट उसके बाद कतराओगे बात करते हुए, रीजन वो एक आईएएस ऑफिसर बन चुका है, बट आप वहीं। तो भाई मैं खुद कह रहा हूँ प्रिपरेशन बहुत ज़रूरी है। क्लियर? अभी बता दूं, अगर अभी भी आपने प्रिपरेशन नहीं स्टार्ट की है तो ये हमारी बैच डिटेल है, टाइमिंग है बेटा हमारे तीन से साढ़े चार, चार डेज अ वीक है, टोटल वन एटी लेक्चर्स हैं, नब्बे इसमें रिकॉर्डेड लेक्चर, सॉरी नब्बे आपको लाइव लेक्चर मिलेंगे जिसमें पचास क्वांट के, पच्चीस लॉजिकल के, पंद्रह इंग्लिश के लेक्चर्स हैं। प्रीवियस ईयर पंद्रह लेक्चर्स ऑलरेडी हैं इसमें, एमसीक्यू के पचास प्लस और live mentorship session thirty plus मिल रहे हैं। क्लियर?
और इसका जो भी स्ट्रक्चर है वो सब ऑनलाइन ऑफलाइन का आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो nine five one triple seven one six five one इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं और हमसे जुड़ सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है मेरे पास हमारा व्हाट्सएप ग्रुप, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया। जुड़िए उस ग्रुप से, बहुत सारी नई चीज़ें पता चलेंगी, बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्रीवियस पेपर्स को कर लो भाई, हाथ जोड़ के प्रार्थना है।